जय हिंद, नमस्कार दोस्तों। अगर आप सभी SSB head constable ministrial का फॉर्म अप्लाई कर दिए थे 2021 में, तो आप सभी इस वीडियो को पूरा देखिएगा, क्योंकि आज के ही इस वीडियो में हम आप सभी को सारी जानकारी देने वाले हैं। क्योंकि सबसे बड़ा मुद्दा भी उठता है कि 2021 में एसएसबी हेड कांस्टेबल की 115 पदों पर वैकेंसी आई थी। क्या ये पद यहाँ पे बढ़ाकर करीब 200 किए जा सकते हैं या फिर नहीं किए जा सकते, इसके बारे में बात करेंगे। और दूसरा टॉपिक हम ये बात करेंगे कि अगर आप सभी इसके लिए फॉर्म को भरे हैं तो क्या कंपटीशन कितना रह सकता है, ठीक है। और तीसरी बात हम ये करेंगे इसका फिजिकल कब शुरू होगा, और चौथी बात ये करेंगे फिजिकल का admit card कब आएगा। सारी चीज़ों पर ही हम इस वीडियो में विस्तार से बात करेंगे, तो आप सभी लगातार इस वीडियो में बने रहिएगा, क्योंकि ये है आप सभी की एसएसबी की ऑफिशियली वेबसाइट, यहीं से मैं आप सभी को सारी जानकारी प्रोवाइड कराने वाला हूँ। तो चलिए फिर बिना देरी किए हुए वीडियो को शुरू करते हैं और मैं आप सभी को सारी जानकारी इस वीडियो में देता हूँ। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एसएसबी की। SSB HCM की ये भर्ती निकल के आई हुई थी 2021 में 115 पदों पर, ठीक है। कितने आई थी? 115 पदों पर आई थी 2021 में, ठीक है। लेकिन इस भर्ती का यहाँ पर सिलेक्शन प्रोसेस अभी कंप्लीट नहीं है और यहाँ पर फॉर्म भरवाने के बाद कोई भी अपडेट नहीं दिया गया साइट पर कि आपके भर्ती का क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, ठीक है। भर्ती की बात करें 115 थी। इस प्रकार से बच्चे तैयारी नहीं कर पा रहे हैं कि हमारा सिलेक्शन होगा या फिर नहीं होगा, पता नहीं फिजिकल कब होगा, फिजिकल तैयारी करें या फिर ना करें। तो मैं आप सभी को जानकारी के लिए बता दूं, SSB head Constable minister को लेकर सोशल मीडिया पर एक नोटिस वायरल हो रहा है और जो कि साफ साफ उसमें बताया जा रहा है कि मार्च के सेकंड वीक या फिर थर्ड वीक में आप सभी का फिजिकल यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा। तो देखिए, मैं आप सबसे इतना कहना चाहता हूँ कि मार्च के चाहे सेकंड वीक हो चाहे थर्ड वीक हो, अगर कुछ ना कुछ यहाँ पे जानकारी दिया गया, क्योंकि वो नोटिस जो था वो ऑफिशियल नहीं है, ठीक है। ऑफिशियल नोटिस होता तो यहाँ पर भी आपको नोटिस देखने को मिलता, नोटिस सर्कुलर में आपको देखने को मिलता, ऑफिशियल था नहीं, कहीं ना कहीं से ये वायरल हो रहा है, ठीक है। लेकिन अगर आप सभी इस भर्ती के लिए फॉर्म को अप्लाई कर ही दिए हैं तो मार्च में आप सभी का चाहे फिजिकल शुरू हो या फिर ना हो, लेकिन मार्च में आप सभी का कुछ ना कुछ यहाँ पर एसएसबी हेड कांस्टेबल को लेकर होने वाला है। बात करें यहाँ पर, चाहे आप सभी का फिजिकल का admit card ही ना जारी हो जाए, ऐसा भी हो सकता है कि मार्च के मंथ में आपके फिजिकल का admit card जारी हो जाए। आप सभी जानते हैं कि SSB head Constable ministerial में सबसे पहले आप सभी का फिजिकल ही होने वाला है। फिजिकल कितना होगा ध्यान दीजिएगा, आप सभी का यहाँ पे 1600 मीटर रनिंग होगा जो कि 6 मिनट और 30 सेकंड के अंदर क्वालिफाई करना पड़ेगा। तो अगर आप प्रैक्टिस नहीं कर रहे हैं तो आप रनिंग में फेल हो जाएंगे, ठीक है। तो आप रनिंग की तैयारी जो है शुरू कर दीजिए। हाइट यहाँ पे आपकी 165 सेंटीमीटर मांगी गई है, ठीक है। आपका चेस्ट जो है 77 बिना फुलाई होना चाहिए और फुलाने के बाद 82 सेंटीमीटर आपका चेस्ट यहाँ पर होना चाहिए। ये चीज़ें यहाँ पे नोटिफिकेशन में ही बता दिया गया था, ठीक है। अगर आप इसकी तैयारी कर रहे हैं तो अच्छी बात है, नहीं कर रहे हैं तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि अचानक अगर आप सभी का जब admit card आ जाएगा तो आप सबको यहाँ पे फिजिकल की तैयारी करने का अलग से टाइम नहीं दिया जाएगा और साफ साफ केवल एक ही सवाल आपसे किया जाएगा कि आप अभी तक दो साल से क्या कर रहे थे, ठीक है। तो ऐसी गलती आपको नहीं करना है। अगर आपको कहीं से भी जानकारी मिल रहा है कि मार्च में आप सबका एसएसबी हेड कांस्टेबल का फिजिकल शुरू हो रहा है तो आप सभी यहाँ पे अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए, समय आपके पास बहुत ही कम है, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इस, इस वीडियो में कि क्या कंपटीशन कम रहेगा, क्या वैकेंसी बढ़ेगी या फिर नहीं बढ़ेगी। देखिए वैकेंसी अभी तक जो है प्रेजेंट टाइम तक जो है वो है 115 पोस्ट, ठीक है। और ये वैकेंसी बढ़ने के चांसेस बहुत सारे हैं क्योंकि वैकेंसी ये जो थी वो 2021 तक का डाटा था, ठीक है। अब 2021 से यहाँ पर 2024 चल रहा है, तो 2021 से लेकर 2024 तक जो भी वैकेंसी खाली है वो सारी वैकेंसी जो है 115 पोस्टों में बढ़ाई जाएगी, ठीक है, क्योंकि नई वैकेंसी आनी नहीं है, क्योंकि इस वैकेंसी को इतना डिले कर दिया है, नई वैकेंसी नहीं आएगी जल्दी, ठीक है। तो इसलिए क्या करेंगे, 115 पोस्टों को ही बढ़ाकर यहाँ पर 200 पोस्ट किया जा सकता है। तो इसलिए आप सभी यहाँ पे तैयार रहिए, ऐसा मत सोचिएगा कि 115 पोस्ट में फिजिकल के लिए क्यों जाऊँ। देखिए यहाँ पे पोस्ट जो है बढ़ेगी और बढ़ने के बाद सिलेक्शन होने के बहुत ज़्यादा चांसेस आपके रहने वाले, ठीक है। और रिटन एग्जाम में ज़्यादातर बच्चे यहाँ पे क्वालिफाई किए जाएंगे। अब हम बात कर लेते हैं कॉम्पिटिशन किस प्रकार से रहने वाला। देखिए सबसे पहले आप सभी का फिजिकल होगा, ठीक है। और फिजिकल का admit card जो है वो अचानक ही यहाँ पे जारी होगा, जिससे बहुत सारे बच्चे फिजिकल में फेल हो जाएंगे। मैं जो बोलता हूँ बिल्कुल साफ बोलता हूँ, ठीक है। इस प्रकार से फिजिकल तैयारी बहुत बहुत ही कम बंदे कर रहे होंगे। लेकिन अगर आप फिजिकल चलो क्वालिफाई कर लेते हो, फिजिकल पास करने के बाद आप सभी का रिटन एग्जाम होगा। क्या होगा? रिटन एग्जाम आप सभी का होने वाला है। अभी एग्जाम कैसे होने वाला है ध्यान दीजिएगा। एग्जाम में आप सभी से 100 क्वेश्चन आएगा, पूछा जाएगा, 100 क्वेश्चन 100 नंबर का रहने वाला है, ठीक है। जिसमें बात करें यहाँ पर तो आप सभी का निगेटिव मार्किंग है नहीं, जिसमें आपका 25 क्वेश्चन यहाँ पे जीके आएगा, ठीक है, और 25 क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पे रीजनिंग आएगा, 25 क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पे मैथ आने वाला है। और इसी बात में बात बात कर ले, 25 क्वेश्चन आप सभी का यहाँ पे हिंदी, मतलब हिंदी या फिर इंग्लिश आने वाला, आप सभी चूज़ कर लीजिएगा, ये आपका आने वाला, ठीक है। इस प्रकार से आप सबका एग्जाम यहाँ पे कंडक्ट करवाया जाएगा। अभी जैसे आप सभी यहाँ पर एग्जाम दे लेते हैं तो आप सभी की यहाँ पे रिजल्ट आएगी और रिजल्ट में वैकेंसी के यहाँ पे कम से कम 20 गुना बच्चों को क्वालिफाई किया जाएगा। क्यों किया जाए? क्योंकि आपका typing होने वाला है और रिजल्ट आने के बाद आपका typing होगा। Typing आप सभी किस प्रकार से होगा ध्यान दीजिएगा। Typing आप सभी का यहाँ पे होने वाला है 35 वर्ड पर मिनट, पैंतीस वर्ड, पैंतीस वर्ड पर मिनट आप सभी का यहाँ पे हिंदी इंग्लिश में typing होने वाला है। किसमें होना है? इंग्लिश में होने वाला है। उसी प्रकार से 30 वर्ड पर मिनट, कितना होने वाला है? 30 वर्ड पर मिनट आप सभी का यहाँ पे हिंदी में typing होने वाला है। अभी देखिए क्या हो रहा है यहाँ पे कि हिंदी करिए चाहे इंग्लिश करिए, आपको दोनों में से एक करना है। तो ज़्यादातर बच्चे यहाँ पे इंग्लिश ही करते हैं, ठीक है, तो उनको यहाँ पे 35 वर्ड पर मिनट typing करना होगा। तो typing में बहुत सारे बच्चे फेल हो जाते हैं। इस कारण से यहाँ पे जो बच्चा फिजिकल पास किया रहेगा, रिटन एग्जाम पास किया रहेगा, तो इसलिए रिटन एग्जाम में बच्चों को यहाँ पर 20 गुना बुलाएंगे, वैकेंसी के 20 गुना बच्चों को बुलाएंगे रिटन एग्जाम में, ठीक है। ये चीज़ें हो सकती हैं, लेकिन फिजिकल कंडक्ट करवाने के बाद ही वैकेंसी आपकी यहाँ पे बढ़ेगी, उसके पहले नहीं बढ़ने वाली, ठीक है। फिजिकल कंडक्ट करवाने के बाद आपकी वैकेंसी जो यहाँ पे 115 पोस्ट रहेगी उसे बढ़ाकर यहाँ पे 200 के अप्रॉक्स पोस्ट किया जा सकता है फिलहाल, ठीक है। अभी तक का यही डाटा है, बाकी जो कुछ होगा मैं आपको आगे आने वाले समय में सारा चीज़ें बताते रहूँगा, ठीक है। इसलिए आपको बिल्कुल परेशान नहीं होना है। आपका भाई MANISH BHAI Study channel पर आपको सारी जानकारी समय समय पर देता रहता है, इसलिए आप सभी का फर्ज बनता है कि आप सभी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के साथ बेल आइकन ऑल पर प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको इस चैनल के माध्यम से सारी तरीके सारी जानकारी आपको प्रॉपर तरीके से मिलती रहे, ठीक है। ये चीज़ें यहाँ पे क्लियर हो गई, ठीक है।
अब हम बात कर लेते हैं इस भर्ती में क्या कंपटीशन रहेगा या फिर नहीं रहेगा। देखिए, अगर वैकेंसी यहाँ पे 115 से बढ़कर यहाँ पे 200 हो जाती है तो कंपटीशन कम रहेगा, ठीक है। क्या रहेगा? कंपटीशन कम रहेगा, जिसमें आप सभी यहाँ पे अगर आपको टाइपिंग आ रहा होता है तो आप सभी इस भर्ती में पास हो जाएंगे, क्योंकि रिटर्न एग्जाम में यहाँ पे 20 गुना बच्चों को क्वालिफाई करेंगे। कितना करेंगे? 20 गुना बच्चों को क्वालिफाई करेंगे। तो करने के बाद ऐसा नहीं है कि सबको टाइपिंग यहाँ पे आता होता, ठीक है। अगर यहाँ पे बच्चे कम पढ़ते हैं तो बच्चों को फेल करके, मतलब जो भी बच्चे यहाँ पे फेल होते हैं उनकी जगह पर और बच्चों को यहाँ पे सेकंड लिस्ट जारी करके रिटर्न एग्जाम का और भी बच्चों को पास किया जाता है रिटर्न एग्जाम में, उनको बुलाया जाता है टाइपिंग के लिए, ठीक है। इस प्रकार से यहाँ पे क्या करते हैं, उसके बाद टाइपिंग के बाद आप सभी का यहाँ पे डीबी होता है, मेडिकल होता है, उसके बाद आपको यहाँ पे ज्वाइनिंग मिलती है, ठीक है। इस प्रकार से आप सबकी यहाँ पे भर्ती को कंडक्ट करवाया जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपका प्रोसेस में रहने वाला है। बाकी जो भी जानकारी थी मैंने आपको बता दिया है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आप सभी मार्च लेकर चलिए कि मार्च में आप सभी का फिजिकल यहाँ पे कंडक्ट करवाया जा सकता है। और जैसे ही यहाँ पे फिजिकल आप सभी का कंडक्ट होता है तो आपकी पूरी भर्ती यहाँ पर, पूरी भर्ती आपकी करीब यहाँ पे 2 से 3 महीने के अंदर पूरा फाइनल करवा के और आप सभी को यहाँ पे ज्वाइनिंग भी दे देंगे, ठीक है। बहुत ज़्यादा डिले अब नहीं होने वाला एसएसबी में, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपके साथ यहाँ पर होने वाली है। बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक कर देना और टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम ग्रुप का लिंक दिया गया है, ठीक है। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नई भर्ती और नई अपडेट साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।